नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का युवा किसान चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम भारत की टॉप टेन कंबाइन हार्वेस्टरों के बारे में बात करेंगे। कौन से हार्वेस्टर की कीमत क्या है, उसकी कार्य क्षमता क्या है, माइलेज कितना देता है और उसमें कौन सा इंजन इस्तेमाल किया गया है। तो दोस्तों, वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि एक से दस तक का नंबर हमने उसकी कार्य क्षमता कीमत के अनुसार तय किया है। दोस्तों, आप अपना सुझाव भी ज़रूर दें, आपके हिसाब से किस कंबाइन को किस नंबर पर होना चाहिए। अगर हमसे कोई कम्बाइन हार्वेस्टर छूट गया है तो उसको भी आप comment करें, हमें बताएं। दोस्तों, हमारे लिस्ट में पहले नंबर पर है vishal 435, जिसमें इसकी अशोक लेलैंड का 101 एच पी बाईस सौ आर पी एम वाला इंजन लगा है, जो कि छः सिलेंडर पर आता है। वाटर कूल्ड इंजन है। इसके वज़न की बात करें दोस्तों, इसका वज़न पचासी सौ किलोग्राम को होता है और इसमें हाइड्रोलिक टैंक पंद्रह लीटर का होता है। इसमें फ्यूल टैंक की बात करें तो इसमें फ्यूल टैंक दो सौ पंचानवे लीटर का होता है और इसमें अनाज का टैंक जो रहता है इक्कीस कुंटल का है। इसकी कार्य क्षमता की बात करें तो चार एकड़ प्रति घंटे के हिसाब से कार्य करता है। ये कार्य इसका खेत के अनुसार कम ज़्यादा हो सकता है, खेत की क्वालिटी कैसी है उस हिसाब से। और इसमें तेल की खपत है आठ से नौ लीटर प्रति घंटे। दोस्तों, यह हार्वेस्टर किसानों की पहली पसंद होता है, जो कि अनेकों फसल कटाई में काम आता है। इसकी टर्निंग रेडियस ज़्यादा होने के कारण ये आसानी से कम जगह पर मुड़ जाता है, इस कारण से इसकी कार्य क्षमता बढ़ जाती है। इसकी कीमत बात करें दोस्तों तो इसकी कीमत है साढ़े चौबीस लाख रुपए लगभग। कीमत दोस्तों थोड़ा ऊपर नीचे हो सकती है। कहते हैं दूसरे नंबर पर है हमारे लिस्ट में kartar 4000। इसमें भी अशोक लेलैंड का एक सौ एक एच पी बाईस सौ आर पी एम वाला इंजन है, जो कि छः सिलेंडर में आता है। इसमें भी वाटर कूल्ड है। इसमें हाइड्रोलिक टैंक 25 लीटर का होता है। इसका वजन बानवे सौ किलोग्राम है। इसके कटर बार की बात करें दोस्तों, ये चौदह फीट का इसका कटर बार रहता है। इक्यावन इंच का फीडर होता है। इसके फ्यूल टैंक की बात करें तो इसमें 380 लीटर का फ्यूल टैंक होता है और 21 कुंटल का इसका अनाज वाला रहता है। इसके अगले पहिए अठारह चार तीस के हैं और पिछला नौ सोलह का।
गेहूं कटाई में इसका माइलेज चार से पाँच एकड़ प्रति घंटे और तेल खपत है नौ लीटर प्रति घंटे। ये थोड़ा ऊपर नीचे हो सकते हैं। दोस्तों, इसकी कीमत की बात करें तो इसकी कीमत रहती है चौबीस से पच्चीस लाख रुपए। दोस्तों, अगर आपको हार्वेस्टर लेना है तो kartar और vishal में कोई भी एक ले सकते हैं, जो भी आपको सस्ता मिले। दोनों की क्वालिटी एक नंबर की है, दोनों अच्छा चलते हैं, एवरेज बढ़िया है। आपको जो सस्ता मिले kartar में, kartar या vishal पे, उसको आप ले सकते हैं। मेरे हिसाब से बेस्ट vishal है। आप अपने सुझाव हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। चलते हैं अगले नंबर पर। तीसरे नंबर पर है दोस्तों swaraj इक्यासी सौ ई एक्स। इसमें भी दोस्तों अशोक लेलैंड का एक सौ एक एच पी बाईस सौ आर पी एम वाला इंजन है। छः सिलेंडर इसमें भी आते हैं। इसमें फ्यूल टैंक की बात करते हैं 230 लीटर का फ्यूल टैंक आता है। और इसका वेट की बात करते हैं अठहत्तर सौ के जी इसका वेट है। इसमें फ्रंट टायर अठारह चार तीस के। इसका माइलेज की बात करें दोस्तों तीन से चार एकड़ प्रति घंटे के हिसाब से काम करता है गेहूं कटाई पे। आठ लीटर इसका तेल की खपत रहती है। दोस्तों, सबसे पुराना हार्वेस्टर होने के कारण इसमें किसानों का भरोसा ज़्यादा रहता है। और इसकी प्राइस की बात करें तो लगभग 20 लाख के समथिंग इसकी प्राइस रेंज रहती है। दोस्तों, हमारी लिस्ट में जितने भी कम्बाइन हार्वेस्टर हैं सबका लगभग एक सौ एक एच पी का इंजन है। तो दोस्तों, चौथे नंबर पर हमारा आता है preet नौ सौ सतासी। इसमें पी एच सी दस उनचास का इंजन है जो कि एक सौ एक एच पी बाईस सौ आर पी एम पर आता है। इसमें भी छः सिलेंडर है। दोस्तों, फ्यूल टैंक तीन सौ पैंसठ लीटर का है और इसमें अनाज का टैंक पच्चीस क्विंटल का आता है। इसका वेट लगभग इक्यानवे सौ के जी का है। और कटर बार की बात करें तो चौदह फीट का आता है। और इसकी कीमत दोस्तों चौबीस लाख के आसपास है। दोस्तों, हमने ये नंबरिंग इसके माइलेज और कीमत के अनुसार दी गई है। बढ़ते हैं आगे की तरफ। पाँचवें नंबर पर आता है new hind नौ सौ निन्यानवे। इसमें भी एक सौ एक एच पी का इंजन दो सौ बाईस सौ आर पी एम पे आता है और इसमें भी छः सिलेंडर के साथ है, वाटर कूल्ड है। तो स्ट्रा वॉकर की संख्या छः है और इसकी वेट की बात करें तो पचासी सौ किलोग्राम इसका वेट है। और इसमें अनाज टैंक की बात करें तो बीस कुंटल का आता है। और इसी में फ्यूल टैंक की बात करें तो तीन सौ पच्चीस लीटर की इसकी फ्यूल टैंक आती है। और इसमें इसकी माइलेज की बात करें तो चार एकड़ प्रति घंटे है और इसकी खपत तेल की है आठ से नौ लीटर प्रति घंटे। कीमत दोस्तों बीस लाख के आसपास है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले नंबर पे।
अगला नंबर है gill Preet नौ सौ बासठ। इसमें भी दोस्तों अशोक लेलैंड का छः सिलेंडर वाला एक सौ एक एच पी और बाईस सौ आर पी एम में इंजन आता है। इसमें फ्यूल टैंक की बात करें तो 400 लीटर की इसकी फ्यूल टैंक है। इसमें 20 कुंटल का अनाज का टैंक है। ये इसमें सिंगल थ्रेसर के साथ आती है, जिसका वजन बानवे सौ के जी है। और इसी कीमत की बात करें दोस्तों तो उसकी कीमत लगभग साढ़े बाईस लाख रुपए है। ये सब हार्वेस्टर अपने अपने मुकाबले में सब एक से बढ़कर एक हैं। ऐसा नहीं है जो फर्स्ट नंबर पर है उसी को अच्छा है, दसवें नंबर वाला बेकार है। दोस्तों सभी एक से बढ़कर एक है, अपने अपने स्थान पर सभी एक से बढ़कर एक है। हमारे लिस्ट में अगले नंबर पर आता है dashmesh 9100। इसमें भी दोस्तों एक सौ एक एच पी का अशोक लेलैंड का इंजन है, जो कि बाईस सौ आर पी एम में आता है, छः सिलेंडर। इसमें दोस्तों सिंगल थ्रेसर के साथ आता है। स्ट्रा वॉकर, इसमें स्ट्रा वॉकर की संख्या पाँच है। माइलेज की बात करें तो चार एकड़ प्रति आवर घंटे के अनुसार इसकी गेहूं कटाई है और इसकी डीजल खपत है दोस्तों नौ लीटर प्रति घंटे के हिसाब से। दोस्तों अगले नंबर पर आता है के एस तिरानवे सौ। इसमें भी दोस्तों अशोक लेलैंड का इंजन है, एक सौ एक एच पी बाईस सौ आर पी एम पर और छः सिलेंडर पे आता है। इक्यावन इंच का फीडर है, कटर बार इसका चौदह फीट का आता है, उन्नीस कुंटल का इसमें अनाज टैंक है और इसके फ्रंट टायर अठारह चार तीस के हैं। इसमें इसकी माइलेज की बात करें तो आठ से नौ लीटर प्रति घंटे के हिसाब से इसमें तेल की खपत है और तीन से चार एकड़ प्रति घंटे के हिसाब से गेहूं कटाई इसमें होती है। दोस्तों ये सब आंकड़े कटाई का माइलेज वाला थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है खेत के अनुसार। हमारे लिस्ट में नौवें नंबर पर आता है malkit 997। इसमें भी दोस्तों अशोक लेलैंड का इंजन है, एक सौ एक एच पी बाईस सौ आर पी एम पर छः सिलेंडर पे आता है। इसमें भी इक्यावन इंच का फीडर है, चौदह फीट की कटर बार है, बीस क्विंटल का अनाज टैंक है और इसमें दोस्तों तीन सौ अस्सी लीटर का डीजल या फ्यूल टैंक है। इसकी वेट की बात करें तो बयासी सौ के जी इसका वजन है। तीन से चार एकड़ प्रति घंटे के हिसाब से यह गेहूं की कटाई करती है। और इसमें अच्छी बात यह है कि ये दोस्तों लो मेंटेनेंस वाला है, गीले खेतों में भी इससे अच्छी तरह से कटाई की जा सकती है, वजन हल्का होने के कारण, और इसमें मेंटेनेंस भी कम है। दोस्तों हमने दसवां नंबर जॉन डियर को दिया है डब्लू सत्तर। इसमें दोस्तों जॉन डियर का खुद का ही इंजन आता है, चालीस उनतालीस फोर सिलेंडर में सौ एच पी पे। इसका आर पी एम इक्कीस सौ आर पी एम में आता है। माइलेज की बात करें तो इसमें नौ लीटर प्रति घंटे के हिसाब से इसमें खपत है।
इसका ढाई से तीन एकड़ की कटाई प्रति घंटे के अनुसार है। इसके डीजल टैंक की बात करें तो 240 लीटर का टैंक है। कटर बार इसमें भी दोस्तों 14 फीट का ही आता है। और इसमें दोस्तों डबल थ्रेसर है, जिसमें कि अनाज की कटाई फुड़ाई बहुत कम होती है और अनाज की क्वालिटी अच्छी आती है। पर दोस्तों इसकी कीमत है 24 लाख रुपए। इसी कारण से हमने इसको सबसे लास्ट पे रखा। इसमें माइलेज भी हल्का उस हिसाब से कम लगा मेरे को, पर इसमें दोस्तों सर्विसिंग बढ़िया है, इसकी मेंटेनेंस कम है इसमें, पर इसमें थोड़ी कीमत मेरे को थोड़ी ज़्यादा लगी, इस कारण से हमने इसको लास्ट में रखा। आप दोस्तों comment करके हमें ज़रूर बताएं। मेरे हिसाब से तो मैंने अपने हिसाब से सेट किया इसको, मेरे हिसाब से हमको ये सही लगा। आपके हिसाब से कैसा लगता है comment करके हमें बताएं। आपके हिसाब से किस नंबर पे कौन सा होना चाहिए, या हमसे कोई भी हार्वेस्टर कंबाइन छूट गया है जो टॉप टेन में आना चाहिए, तो भी आप हमको comment करके बता सकते हैं। दोस्तों बाकी सभी हार्वेस्टर अपनी अपनी जगह पर सब टॉप वन में हैं। हर की अपनी अपनी क्वालिटी होती है दोस्तों, उस हिसाब से सब अपनी अपनी जगह पर बेस्ट हैं। इसमें जैसे दोस्तों kartar, vishal, balkar, Hind, इनकी थोड़ी डिमांड या कहें तो इसकी मांग थोड़ी ज़्यादा रहती है और किसानों की इसमें भरोसा थोड़ा ज़्यादा है। swaraj हो गया सबसे पुरानी कम्बाइन हार्वेस्टर। तो दोस्तों ये रहे थोड़ी भारत के टॉप टेन हार्वेस्टर। आपको वीडियो कैसा लगा लाइक करें, शेयर करें और अपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो पर। धन्यवाद। जय हिंद।